बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। फरमाने मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, जो मुझ पर दस मर्तबा दुरूद पाक पढ़े, अल्लाह अज्जवजल्ला उस पर सौ रहमतें नाजिल फरमाता है। कब्र में एक हजार अनवार दाखिल हों। मनकूल है कि जो शख्स ईद के दिन तीन सौ मर्तबा सुभान अल्लाही व बेहमदिही पढ़े और फौत शुदा मुसलमानों की अरवाह को इसका ईसाले सवाब करे, तो हर मुसलमान की कब्र में एक हजार अनवार दाखिल होते हैं। और जब वो पढ़ने वाला खुद मरेगा, अल्लाह ताला उसकी कब्र में भी एक हजार अनवार दाखिल फरमाएगा। नमाज ईद से कब्ल की एक सुन्नत। प्यारे इस्लामी भाइयों, अब उन बातों का बयान किया जाता है जो ईदैन यानी ईद ul Fitr और बकरा ईद दोनों में सुन्नत हैं। चुनांचे हज़रत सैयदना बुरैदा रदी अल्लाह ताला अन्हो से मरवी है कि ताजदार रिसालत, शहनशाह नबुव्वत, पैकरे जूदो सखावत, सरापा रहमत, महबूब रब्बुल इज्जत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ईद ul Fitr के दिन कुछ खाकर नमाज के लिए तशरीफ ले जाते थे और ईद उल अज़हा के रोज उस वक्त तक नहीं खाते थे जब तक नमाज से फारिग न हो जाते। और बुखारी की रिवायत हजरत सैयदना अनस रदी अल्लाह ताला अन्हो से है कि ईद ul Fitr के दिन नमाज ईद के लिए तशरीफ न ले जाते जब तक चंद खजूरें न तनावुल फरमा लेते और वो ताक होती। हजरत सैयदना अबू हुरैरा रदी अल्लाह ताला अन्हो से रिवायत है कि नबी रहमत, शफीए उम्मत, शहनशाह नबुव्वत, ताजदार रिसालत सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ईद को नमाज ईद के लिए एक रास्ते से तशरीफ ले जाते और दूसरे रास्ते से वापस तशरीफ लाते। नमाज ईद का तरीका हनफी। पहले इस तरह नियत कीजिए, मैं नियत करता हूँ दो रकत नमाज ईद ul Fitr या ईद उल अज़हा की, साथ छह जायद तकबीरों के वासिते अल्लाह ताला के पीछे इस इमाम के। फिर कानों तक हाथ उठाइए और अल्लाह अकबर कहकर हस्बे मामूल नाफ के नीचे बांध लीजिए और सना पढ़िए। फिर कानों तक हाथ उठाइए और अल्लाह अकबर कहते हुए लटका दीजिए। फिर हाथ कानों तक उठाइए और अल्लाह अकबर कहकर लटका दीजिए। फिर कानों तक हाथ उठाइए और अल्लाह अकबर कहकर बांध लीजिए। यानी पहली तकबीर के बाद हाथ बांधिए, इसके बाद दूसरी और तीसरी तकबीर में लटकाइए और चौथी में हाथ बांध लीजिए। इसको यूं याद रखिए कि जहां कियाम में तकबीर के बाद कुछ पढ़ना है वहां हाथ बांधने हैं और जहां नहीं पढ़ना वहां हाथ लटकाने हैं। फिर इमाम तअव्वुज और तस्मिया आहिस्ता पढ़कर अल्हम्द शरीफ और सूरह जहर यानी बुलंद आवाज के साथ पढ़े, फिर रुकू करे। दूसरी रकत में पहले अल्हम्द शरीफ और सूरह जहर के साथ पढ़े, फिर तीन बार कान तक हाथ उठाकर अल्लाह अकबर कहिए और हाथ न बांधिए, और चौथी बार बगैर हाथ उठाए अल्लाह अकबर कहते हुए रुकू में जाइए और कायदे के मुताबिक नमाज मुकम्मल कर लीजिए। हर दो तकबीरों के दरमियान तीन बार सुभान अल्लाह कहने की मिकदार चुप खड़ा रहना है।
माखूजन बहारे शरीयत। ईद की अधूरी जमात मिली तो पहली रकत में इमाम के तकबीरें कहने के बाद मुक्तदी शामिल हुआ तो उसी वक्त तकबीरें तहरीमा के अलावा मजीद तीन तकबीरें कह ले। अगरचे इमाम ने किरात शुरू कर दी हो और तीन ही कहे, अगरचे इमाम ने तीन से ज्यादा कही हो। और अगर उसने तकबीरें न कहीं कि इमाम रुकू में चला गया तो खड़े खड़े न कहे, बल्कि इमाम के साथ रुकू में जाए और रुकू में तकबीरें कह ले। और अगर इमाम को रुकू में पाया और गालिब गुमान है कि तकबीरें कहकर इमाम को रुकू में पालेगा तो खड़े खड़े तकबीरें कहे, फिर रुकू में जाए, वरना अल्लाह अकबर कहकर रुकू में जाए और रुकू में तकबीरें कहे। फिर अगर उसने रुकू में तकबीरें पूरी न की थीं कि इमाम ने सर उठा लिया तो बाकी साकित हो गई, यानी बकिया तकबीरें अब न कहे। और अगर इमाम के रुकू से उठने के बाद शामिल हुआ तो अब तकबीरें न कहे, बल्कि इमाम के सलाम फेरने के बाद जब अपनी बकिया पढ़े उस वक्त कहे। और रुकू में जहां तकबीर कहना बताया गया उसमें हाथ न उठाए। और अगर दूसरी रकत में शामिल हुआ तो पहली रकत की तकबीरें अब न कहे, बल्कि जब अपनी फौत शुदा पढ़ने खड़ा हो उस वक्त कहे। दूसरी रकत की तकबीरें अगर इमाम के साथ पा जाए फबिहा, यानी तो बेहतर, वरना इसमें भी वो ही तफसील है जो पहली रकत के बारे में मज़कूर हुई। बहारे शरीयत। ईद की जमात न मिली तो क्या करे? इमाम ने नमाजें ईद पढ़ ली और कोई शख्स बाकी रह गया, ख्वाह वो शामिल ही न हुआ था या शामिल तो हुआ मगर उसकी नमाज फासिद हो गई, तो अगर दूसरी जगह मिल जाए पढ़ ले, वरना बगैर जमात के नहीं पढ़ सकता। हाँ, बेहतर यह है कि यह शख्स चार रकत चाश्त की नमाज पढ़े। ईद के खुतबे के अहकाम। नमाज के बाद इमाम दो खुतबे पढ़े और खुतबे जुमुआ में जो चीजें सुन्नत हैं इसमें भी सुन्नत हैं, और जो वहां मकरूह यहाँ भी मकरूह। सिर्फ दो बातों में फर्क है, एक यह कि जुमुआ के पहले खुतबे से पेशतर खतीब का बैठना सुन्नत था और इसमें न बैठना सुन्नत है। दूसरे यह कि इसमें पहले खुतबे से पेशतर नौ बार और दूसरे के पहले सात बार और मिंबर से उतरने के पहले चौदह बार अल्लाह अकबर कहना सुन्नत है और जुमुआ में नहीं। बहारे शरीयत। ईद के बीस मदनी फूल। ईद के दिन यह उमूर मुस्तहब हैं। हजामत बनवाना मगर जुल्फे बनवाइए, न कि अंग्रेजी बाल। नाखून तरशवाना, गुस्ल करना, मिसवाक करना, यह उसके अलावा है जो वजू में की जाती है। अच्छे कपड़े पहनना, नए हों तो नए वरना धुले हुए, खुशबू लगाना, अंगूठी पहनना। जब कभी अंगूठी पहनिए तो इस बात का खास ख्याल रखिए कि सिर्फ साढ़े चार माशे यानी चार ग्राम तीन सौ चौहत्तर मिलीलीटर ग्राम से कम वजन चांदी की एक ही अंगूठी पहनिए।
एक से ज्यादा न पहनिए और उस एक अंगूठी में भी नगीना एक ही हो, एक से ज्यादा नगीने न हो, बगैर नगीने की भी मत पहनिए। नगीने के वजन की कोई कैद नहीं। चांदी का छल्ला या चांदी के बयान करदा वजन वगैरह के अलावा किसी भी धात की अंगूठी या छल्ला मर्द नहीं पहन सकता। नमाज फजर मस्जिद महल्ला में पढ़ना, Eid ul Fitr की नमाज को जाने से पहले चंद खजूरें खा लेना, तीन, पाँच, सात या कमो बेश मगर ताक हों। खजूरें न हो तो कोई मीठी चीज खा लें। अगर नमाज से पहले कुछ भी न खाया तो गुनाह न हुआ, मगर इशा तक न खाया तो इताब यानी मलामत किया जाएगा। ईदगाह पैदल चलना, नमाजें ईद ईदगाह में अदा करना, सवारी पर भी जाने में हरज नहीं, मगर जिसको पैदल जाने पर कुदरत हो उसके लिए पैदल जाना अफजल है। और वापसी पर सवारी पर आने में हरज नहीं। नमाजें ईद के लिए ईदगाह जल्द चले जाना और एक रास्ते से जाना और दूसरे रास्ते से वापस आना, eid ki namaz से पहले सदक़े फित्र अदा करना, खुशी जाहिर करना, सदका देना, ईदगाह को इत्मीनान व वकार और नीची निगाह किए जाना, कसरत से आपस में मुबारकबाद देना, बाद नमाजें ईद मुसाफहा यानी हाथ मिलाना और मुआनका यानी गले मिलना, जैसा कि उमूमन मुसलमानों में राइज है, बेहतर है कि इसमें इजहार मसर्रत है। मगर अमरद यानी खूबसूरत लड़के से गले मिलना महल्ले फितना है। Eid ul Fitr की नमाज के लिए जाते हुए रास्ते में आहिस्ता से तकबीर कहिए और नमाजें ईद अज़हा के लिए जाते हुए रास्ते में बुलंद आवाज से तकबीर कहिए। तकबीर यह है: अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाहु, वल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर, वलिल्लाहिल हम्द। तर्जुमा: अल्लाह अज्जवजल्ला सबसे बड़ा है, अल्लाह अज्जवजल्ला सबसे बड़ा है, अल्लाह अज्जवजल्ला के सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, और अल्लाह अज्जवजल्ला सबसे बड़ा है, अल्लाह अज्जवजल्ला सबसे बड़ा है, और अल्लाह अज्जवजल्ला ही के लिए तमाम खूबियां हैं। बहार शरीयत। या रब्बे मुस्तफ़ा अज्जवजल्ला, हमें ईद सईद की खुशियां सुन्नत के मुताबिक मनाने की तौफीक अता फरमा और हमें हज शरीफ और दियारे मदीना व ताजदार मदीना सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की दीद की मदनी ईद बार बार नसीब फरमा। आमीन सुम्मा आमीन। तेरी जब की दीद होगी जब ही मेरी ईद होगी, मेरे ख्वाब में तू आना मदनी मदीने वाले। वीडियो को सवाब की नीयत से दोस्तों और रिश्तेदारों को शेयर कर दें ताकि कयामत तक सदकाए जारिया का सवाब आपको भी मिलता रहे और ये आपके और मेरे हम सभी के निजात का जरिया बने। दीनी मालूमात के लिए हमारे चैनल NASIM VOICE SARKHEJ को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। अल्लाह आपका और हमारा हामी व मददगार हो। अल्लाह हाफिज।